Hello everyone, welcome back to load with Akash यार तुम मेंसे बहुत साथे students, last minute suggestion and जो हमारे वीडियो दो आले हैं section A and section B के अंदर ठेक है वो देखें ने बहुत साथ लोग मने को पूछ रहते हैं Akash के अंदर कि भाया computer के marks को कैसे calculate किया जाता है और हम कैसे 100 में 100 उठा सकते हैं देखो यार मैं marking scheme समझाने वाला हुए बहुत कम 10 का वीडियो होगा ठेक है देखो यार बहुत simple marking scheme है ठीक है तुम देख सकते हो कि ICC computer practically में हमारे 100 marks जाता है 100 marks and theory paper में हमको 100 marks करनी पड़ते हैं जिसके अंदर 40 number रहता है from हमारे section A and 60 number रहता है प्रोग्राम के ऊपर ठेक है तो टोटल मार्स कैसे है कल्कुलिट के जाता है प्रैक्टिकल माक्स जितना तुमको मिलने बाला है practical में या फिर तुम बोलते हो तुमारे लाब मतलब क्या बोलते इसको हम project ठेक है project जो तुम सब्मिट कियो practical project ठेक है इसके साथ या हमारे theory paper ठेक है इसके साथ हमरे theory paper ठेक है इसके साथ हमारे theory paper divide by two जो number तुमको मिलने वाला है that will be the marks ठेक है जो यह हम ऐ हमरे marks ठेक है तो हम EX starting approach सथाया टेक है कि तुमको यार प्रैक्टिकल हम प्रोजिक को सथाया थे 95 मिला ठेक है पकर लेते हैं ठेक है यह फर 94 मिला ठेक है बाइटू तो कितना नमबर तुम्हार हो रहा है 194 by 2 is the number you are getting तो ultimately you are getting how much 2102, 290, 14, 97 तो क्या हम बोल सकते हैं कि तुमको 97 marks यह फर 97% तुमको मिल रहा है in computer part ठेक है 97% तुमको मिलने वाल है in our computer right तो क्या यह clear हो गया सबको ठेक है तो इसलिए मैं बोल लो computer को अच्छे से परके जाओ मैंने course launch कर दिया ठेक है जिसके अंदर तुम 100 में सा स्कोर कर सकते हो 50 प्रोग्रम है all important questions है PQ wise है all pattern है loop है test series है ठेक है करके जाना ठेक है and यह हमारे marking scheme है बागी सब भी हमने upload करती है जाके ठेक है कोई भी कमेंट है तो कमेंट कर रो ठेक है good bye